अस्ताम लेकूम कैसे हैं आप सब तो आज हम बात करने जा रहे हैं एक्सेस 4.2 के कुछ से नमबर 7 की तो मेरे पास एक लास 9 पाथमेटिक्स की बुख है साइंस क्रूप की और उसका ही चेप्टर नमबर 4 चल रहा है इसके लावा भी क्लास 9 से डिफरेंट चेप्टर मैंने कवर किये हैं वो आपको मेरे चैनल के प्लेलिस सेक्शन नम बिल जाएंगे आपको दो वैलिस बताहीन गई हैं पहली वैली यह बताही गई है कि 3x प्लेस 4y की वैलिस जो है वह 11 बनती है यहाँ पे आपको यह पहली वैलिब olv गिवन है दूसरी value है xy, xy की value कितनी given है, वो है 12, यानि दो values पूरी हो गई, अब इदेर एक चीज़ ओर सोचने वाली है, कि आपको जो चीज़ स्टार्ट में बताई है, यानि 3x प्लस 4y की value जो 11 लिखी हुए है, इसमें आप देख सकते हैं, जो variables आ रहे हैं, x और y, उनके साथ coefficient 3 औ कोई और नजर नहीं आई, यानि ये पहला question है, जिसमें coefficients आपको 1 के इलावा नजर आ रहे हैं, तो आगे पढ़ते हैं, तो लिखा है, then find the value of 27x cube प्लस 64y cube, तो वो कहरे हैं, अगर हमने आपको ये दो values बता दी हैं, तो हमें value निकाल कर दिखाएं, 27x cube प्लस 64y cube के, और यहा start करते हैं, तो आपको सामने screen पर question नजर आ रहा है, तो सबसे पहले जो हम काम करेंगे वो यह हम given data यहाँ पे लिखेंगे, जिस तरह पिछले questions में लिखते आए हैं, तो हम यहाँ पे लिखेंगे given data, यानि वो data जो हमें question के अंदर बताया गया है, तो given data के अंदर हमें क्या बताया गया है, एक तो हमें 3x plus 4y की value बताया गया है, 3x plus 4y उसकी value 11 है, दूसरी हमें उपर आप देख सकते हैं, xy की value बताया गया है, जिसकी value 12 है, और find क्या करके दिखाना है, उसके लिखेंगे यहाँ पे heading डालूँगा, to find, यानि जो हमने find out करके दिखाना है, ठीक है, तो 2 find के अंदर में लिखोंगा 27x cube plus 64y क्योंकि इसकी value हमने find out करके दिखानी है, अब यहाँ तक करने के बाद आपको याद होगा, पिछले courses के अंदर भी मैंने आपको बताया है, कि जब आप यह सारी चीज़े लिख ले, तो फिर आपने एक ऐसा formula pick करना होता है, जिसमें आपका given data भी आ रहा हो, और 2 find की value भी, 2 find की terms भी उसके अंदर mention हो, ऐसा formula जिसमें जो आपका given data और जो चीज़ find out करनी है, वो सारी terms आ रही है, उस जैसी terms आ रही है, वो ही आप use करते हैं, उस चीज़े को निकालने के लिए जो missing होती है, लेकिन यहाँ पर थोड़ी सी थोड़ी सी चीज़े आप कहलें different है, वो इस लिहाँ से कि इस से पहले हमने जितने भी questions किया, उसमें formula चूज किया और उसके अंदर direct values पूट कर दी, लेकिन यहाँ पर क्योंकि x का coefficient 3 है, y का coefficient 4 है, जो चीज़ find out करनी है, उसमें coefficient 27 और 64 x cube के और y cube के नजर आ रहे हैं, तो आपने formula तो जरूर चूज करना है, लेकिन उसको बनाना खूद है, उसको manage खूद करना है, क्योंकि जो general formulas हैं, उनके अंदर 3, 4, 24, 27, 64 आपको नजर नहीं आएंगे, तो इधर आपको formula guess कर लेना है कि कौन सा use हो सकता है, और उस जैसा ही बनाना है, और उसी बदद से आपकी cube नजर आ रहा है, तो यह आपके लिए पहला hint है कि आपको कोई whole cube का formula बनाना चाहिए, और whole cube का क्यों बनाना चाहिए, कोई और क्यों नहीं बनाना चाहिए, जब हम formula बनाएंगे, आपको उसी से अंदाजा हो जाएगा, तो इसका तरीका यह हुआ करेगा, कि जो चीज आप पे missing है, अब क्यों कि मैंना को काई यहाँ पे cube mentioned है, तो आप क्या करें, इस expression के दोनों sides पे cube apply कर दे, आप यहाँ पे लिखे, taking cube on both sides, दोनो sides पे आप क्या apply करें, cube apply करें, इसका फाइदा क्या होगा, वो भी आपको पता चल जाएगा, तो हम यहाँ पे लिखेंगे, 3x plus 4y whole cube is equal to 11 और इसके उपर भी whole cube, यहाँ तक apply कर दिया, अब आपने वो वाला formula चूस करना है, जो जब भी हमाँ प्रस को इस तरकी brackets आती है, जिसकी मदद से मिनको expand करते है, यह एक तारा का लिखावा है, a plus b whole cube, और आप जानते हैं, कि a plus b whole cube किसके equal होता है, मैं यहाँ पे plus b, तो आपने यही formula इसके उपर apply करना है, इसमें a 3x है और b 4y है, तो आप लिखेंगे पहले वाले का cube, यानि 3x का whole cube, plus b वाले का cube, यानि 4y का whole cube, plus 3 times of a, b, a है पहले वाला, यानि 3x, b है दूसरे वाला, यानि 4y, into a plus b, यानि इसी चीज़ को दुबारा लिख देते है, 3 3x plus 4y, 3x plus 4y, और यहाँ पे तो आजएगा 11 का cube, 11 का cube का क्या मतलब है, 11 को तीन दफा multiply करना है, यानि 11 times 11 times 11, तो जब आप इसको करेंगे, तो आपके पास answer आजएगा 1331, तो यहाँ पे आप लिखेंगे 1331, अब देखें, हमने use formula ही किया है, और यही formula से हमारी मदद भी हो 9, 9 3 times 27, 27 होता है, x cube पर part 3 आएगा, तो x cube आजएगा, 4 का cube कितना होता है, 4 का cube होता है, 64, आपके पास calculator से हैं, आप calculator से करके देख सकते हैं, और y का cube कितना होता है, y cube, तो देखें, 27 x cube प्लस 64 y cube, वही चीज है, जो हमने find out करनी थी, तो यह तो आपके पास expression में आपको और यहाँ पर आपके पास यह तो चीज वैसे की वैसी ही आजएगी, जो कि है 3 x plus 4 y, और यहाँ पर आपके पास बचेगा 1 double 3 1, जो कि 11 का cube था, अब आप देखें, यह चीज तो आपने find out करके दिखानी है, इसलिए इसको तो वैसे का वैसी note down कर लें, यानि 27 x cube प्लस 64 y cube तो वैसे का वैसी note down कर लें, 36 xy की value आपको given है question में, देखें, यह given है 12, तो आप xy की value कितनी रखे के यह आपे 12, और 3 x प्लस 4 y की value भी आपको given है question में, देखें, इस टार्ट में 3 x प्लस 4 y किसको equal था 11 के, तो आप यहाँ पर लिख सकते है 11, और यहाँ पर तो 1 double 3 1 तो वैसे का वैसे ही आ रहा है अब आपने क्या लिखना है इसको वैसे होता रहा है तो देखें क्या आ रहा है इसको बाकी तुमाम चीज़ों को दूसरी तरफ लेके जाना पड़ेगा तो यह पॉजिटिव है इसको एक्वेशन के दूसरी तरफ मूव कर लेंगे तो यह नेक्रिटिव हो जाएगा अब दोनों साइट पर यह नंबर सब्टैट भी करवा सकते हैं उसका मीनिंग भी यही ह तो यहां पर हो जाएगा 4752 यहां के क्या हो जाएगा माइनस तो मारे पास बचेगा 27x3 प्लस 64y3 इस इक्वल टू और आगे आपने क्या करना है आपने लिख देना 1331 माइनस 4752 तो आपके पास क्या अंसर आ गया माइनस 3421 यानि माइनस 3421 तो देखे यही वैल्यू है जो जो हमने फाइड़ करके दिखानी थी क्योंकि मिसिंग क्या था मिसिंग था 27x3 प्लस 64y3 तो इसकी वैल्यू हमने निकाल लिए तो इस तरीके से आपने एक कॉसर्ण सॉल्फ करने है तो ऐसे कॉसर्ण जिसमें आपके पास वेरीबल के साथ कॉफिशन मिलेंगे तो उसमें आपको फूल यूस तो फॉमला ही करना है लेकिन उसको पहले मैनिज करना है पहले उसको कुछ बनाना है उस जैसा बनाना है उस जैसे बनाने के लिए आपको स्क्वेर भी लेने पड़ सकते हैं क्यूब लेने पड़ सकते हैं क्यूब लेने पड़ सकते हैं क्यूब क्यूब बारा था तो इसलिए मैंने जो चिस given थी उसी के उपर दोनों साइट पे cube अप्लाई कर दिया और cube अप्लाई करने के बाद जो मैंने इसको expand किया तो वो automatically एक formula बन गया जिसमें वो terms उत से आ गई जो हमें चाहिए थी और जो given थी वो भी उसमें थी और सिर्फ values पूट करके हमने असानी से answer निकाल लिया तो अमीद है आपको समझ आयोगा इंचानल next videos मिलेंगे बाकी solution के साथ